नोतुन्दिलीर भारत मंदवा मत अनुस्तितो हो वर्ल्ट टेली कम्यूनुकेशन स्टेंडराइजेशन असेंब्ली मुकुली करे प्रधानमोटी नरेंद्रमोडिये ITU World Telecommunication Standardization Assembly Reliance जीर अरद्धिक्यो आकास अम्बानी उपस्टिदासे क्रिट्रीम बुढधी मत्ता क्लोई आकास अम्बानी गुरुत्त पुना मन्टब्यो क्रिट्रीम बुढधी मत्तार ड्वारा भारते खुड्र और मजुलिया विद्धुक हमु उटपादन केंड्र हमु र 2000 हाचली सनर भीतरत बिकोखित भारतर भावे क्रिट्रीम बुढधी मत्ताई आमार हपुनक बास्टबाइटकोरार भावे किसु जोतिल हमय पार कुरिब लागी बुढधी के प्रधार्मत्री नारेंद्रमोडे नात्रिटत भारते आत्मनिर्भर हबले क्रिट्रीम यह उनुस्थानात रिलाइंच जी और अध्धिक्या का संबादिये प्रधार्मत्री नारेंद्रमोडे नात्रिटत आगुंतुक दिनात भारते सीक्स जेट ओधिक भाल फलाफल देखुआब पारी बबुलिव ब्यक्ता करे साथियों आज भारत टेलीकॉम और उससे जुड़ी टेक्नलोजी के मामले में दुनिया के सबसे हैपनिंग देशों में से एक है भारत जहां 120 करोड यहने 1200 मिलियन मोबाइल फोन यूजर्स है भारत जहां 95 करोड याने 950 मिलियन इंटरनेस यूजर्स है भारत जहां दुनिया का 40 परसंट से अधिक का रियल टाइम डिजिटल ट्रांजेक्शन होता है भारत जिसने डिजिटल कनेक्टिविटी को लास माइल डिलिवरी का एफेक्टिव टूल बनाकर दिखाया है वहां ग्लोबल टेली कॉम्मुनिकेशन के स्टैंडर्ड और फ्यूचर पर चर्चा ग्लोबल गूर का भी माध्यम बनेगी है मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है देता हूँ फ्रेंड्स डव्यूटी ऐसे और इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस का एक साथ होना भी बहुत महत्मपूर है डव्यूटी ऐसे का लक्ष ग्लोबल स्टैंडर्ड पर काम करना है बहीं इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस की बड़ी भूमे का सर्विसिस के साथ जुड़ी हुई है इसलिए आज का ये आयोजन स्टैंडर्ड और सर्विसिस दोनों को एक ही मंच पर ले आया है आज भारत क्वालिटी सर्विस पर बहुत ज्यादा फोकस कर रहा है हम अपने स्टैंडर्ड पर भी विशेश बल दे रहे हैं ऐसे मैं डव्यूटी ऐसे का अनुभव भारत को एक नई उर्जा देने वाला होगा साथिवोट डव्यूटी ऐसे पूरी दुनिया को कंसेंसस के जरिये एमपावर करने की बात करता है इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस पूरी दुनिया को कनेक्टिविटी के जरिये ससकतर करने की बात करती है यानि इस event में consensus और connectivity भी एक साथ जुड़ी है आप जानते हैं कि आज की conflict से भरी दुनिया के लिए इन दोनों का होना कितना जरूरी है I P. K. यंद पिसल्ड़ाई आप्सेशनलेजिस्टिंजिस्टिंज इन को इन को घुड़ी इन दोका है कि अट इन हमें आप सक्षी में एंवानिया है वे बिएड़ी स्थ का इन आप आप एप सक्टमेश को जादे वानियान। and bring in an era of unimaginable abundance and efficiency. With AI, India has the potential to completely transform the manufacturing centers, including SMEs, so that India becomes a new age factory and new age service center for the world. The agriculture sector, so that our farmers can become prosperous by growing more with less water. The health sector, so that quality health care for all can become a reality. The education sector, so that every Indian student can have the best of learning opportunities. AI is absolutely critical for realizing our dream of a Vixit Bharat by 2047. Therefore, India, under your leadership, should urgently embrace AI with a holistic strategy driven by maximum Atman Hirbhar efforts.